ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी. लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी. ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी.
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए। फसल बीमा से हर किसान अब आत्मनिर्भर हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाएं, कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय।
कार्यक्रम किसान की बात में बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का और मैं हूं आज आपके साथ सीमा सती और मेरे साथ हैं जी हाँ और सभी किसान भाई बहनों को हमारा बहुत प्यार भरा नमस्कार।
रजनीश।
और जैसे कि रजनीश, हमारा जो देश है ये एक कृषि प्रधान देश है और कृषि प्रधान देश है तो यानी कि हमारी जो किसान अर्थव्यवस्था है उसमें बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल, इम्पोर्टेंट रोल में प्ले करते हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
और फसल जो होती है और हर किसी का सपना होता है कि कम मेहनत में ज़्यादा फसल उत्पादन हो जाए और हर किसी के सपने को पूरा करने के लिए हमारी भी कोई जिम्मेदारी बनती है।
जी। जी। जी।
और ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि कई बार ऐसा होता है कि बारिश कम हुई है, कई बार होता है कि हम बहुत एफर्ट कर रहे हैं, फिर भी उसके बाद हमें जितना उत्पादन चाहिए उतना उत्पादन नहीं मिल पा रहा है। तो ऐसी ही बहुत सारी समस्याएं हमारे किसान भाइयों के सामने आती हैं।
बिल्कुल सही कहा सीमा आपने। और देखिए, जैसा कि आपने कहा कि थोड़ी कम मेहनत करनी पड़े और ज़्यादा उत्पादन हो, इसके लिए हमें विकसित करनी होगी अपनी प्रौद्योगिकी, हमें कुछ नई चीज़ें लानी होगी, तकनीक लानी होगी, विज्ञान की चीज़ों को समझना होगा कि किस तरह से जो हमारा आधुनिक विज्ञान है वो हमारे कृषि में हमें एक फ़ायदा पहुंचा सकता है, लाभ पहुंचा सकता है।
जी। जी।
और इसके लिए जो हमारे वैज्ञानिक हैं निरंतर अपने कार्य कर रहे हैं, निरंतर अनुसंधान कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, ताकि वो ऐसी चीजें लाएं जिससे हमारे किसान भाई बहनों को बहुत लाभ हो, फायदा हो उस तकनीक को अपना के।
बिल्कुल, और ऐसी ही समस्या से निजात दिलाने के लिए आज हम कुछ ऐसा ही विषय लेकर आए हैं और हमारे बीच विशेषज्ञ भी कुछ ऐसे ही खास हैं।
जी।
तो विषय रहेगा आज फसलों से अधिक उत्पादन हेतु वैज्ञानिक तकनीकियां।
हम्म।
और आज विशेषज्ञ हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में डॉक्टर राज सिंह, प्रधान वैज्ञानिक, सस्य विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, पूसा, नई दिल्ली से। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
और जैसे कि डॉक्टर साहब हमारा पहला ही सवाल जुड़ा हुआ है हमारे किसान भाइयों की बहुत ही दिल से कि सबसे पहले तो जो उत्पादन बढ़ाने की हम बात कर रहे हैं, जरूरत क्या है इतना ज्यादा उत्पादन बढ़ाने की?
जी। हाँ जी, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है। कृषि हमारे देश की जो आर्थिक व्यवस्था है उसकी रीढ़ की हड्डी है, क्योंकि देश की जीडीपी में कृषि का लगभग 20 प्रतिशत योगदान है और हमारे देश की जो लगभग 142 करोड़ जनसंख्या है और लगभग 55 करोड़ जो पशुधन है उसको दाना, चारा और खाना देने के अलावा कृषि से जो निर्यात द्वारा जो हमारे देश का कुल निर्यात है उसमें 12 प्रतिशत से अधिक योगदान कृषि के जो पदार्थ पैदा होते हैं उनका है।
हम्म।
इसके अलावा देश में जो वर्क फोर्स है, जो काम करने वाले लोग हैं, उसमें 50 प्रतिशत से अधिक लोगों को रोजगार कृषि के द्वारा प्राप्त होता है और लगभग 60 प्रतिशत लोगों की आजीविका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से कृषि के ऊपर निर्भर है।
जी। जी।
इसलिए कृषि हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये किसानों के लिए और ज्यादा उपयोगी जब हो सकती है जब अधिक उत्पादन हो और उनको अधिक लाभ प्राप्त हो। आज अगर हम देखते हैं जब सन उन्नीस सौ पचास इक्यावन में हमारे देश में खाद्यान्नों का उत्पादन पचास दशमलव आठ मिलियन टन था और देश खाद्यान्नों के लिए विदेशों से आयात पर निर्भर था।
जी, जी।
लेकिन जब साठ के दशक में हरित क्रांति प्रारंभ हुई और उसमें नई तकनीकों का प्रयोग हुआ, जिनमें खास तौर से हमारे देश में जो सिंचित क्षेत्र था उस समय लगभग 20 मिलियन हेक्टेयर था, अब लगभग 75 मिलियन हेक्टेयर है।
हम्म। जी।
सिंचित क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई, मशीनीकरण का उपयोग बढ़ा, इसके साथ साथ खाद, उर्वरक इनका प्रयोग बढ़ा, पेस्टिसाइड्स का प्रयोग बढ़ा और नई उन्नत किस्मों के बीज का।
हम्म।
और इसके अलावा हमारे देश के वैज्ञानिकों, प्रसार कार्यकर्ताओं और किसानों की जो मेहनत रंग लाई, उसका परिणाम ये हुआ कि देश केवल न आत्मनिर्भर है बल्कि हम लोग खाद्यान्नों का निर्यात भी कर रहे हैं।
जी। निर्यात।
लेकिन अभी लगातार जब हम खेती कर रहे हैं तो उसकी काफी समस्याएं भी धीरे धीरे बढ़ती जा रही हैं और जिसका परिणाम ये हो रहा है कि अभी जो हमारी जो खेती के जो उत्पादन है उसमें एक स्थिरीकरण सा आ गया है, टिकाऊपन नहीं रहा है, जबकि हमारी आगे जो जनसंख्या बढ़ रही है उसकी खाद्यान्न की मांग पूरी करने के लिए हमको खाद्यान्नों का सभी क्षेत्रों से, सभी फसलों से अधिक उत्पादन लेना जरूरी होगा।
जी। जी। जी डॉक्टर साहब, आपने बड़े विस्तार से बताया कि हम हमें ना केवल आत्मनिर्भर होना है बल्कि निर्यात भी करना है, लेकिन साथ साथ जैसे आपने कहा कि बहुत सारी चुनौतियां भी हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, है ना, नई नई बीमारियां आ रही हैं, तो उस हिसाब से अगर मैं समझूं तो फसल उत्पादन की तकनीक क्या है और उसको किस तरह से आप विकसित कर रहे हैं?
जी। जी, अगर हम देखें कृषि की, जैसा आपने चुनौतियों का जिक्र किया, अभी चुनौतियां बहुत बढ़ती जा रही, खास तौर से हमारी जो लैंड होल्डिंग साइज है वो कम होता जा रहा है दिन प्रतिदिन, क्योंकि जमीन का बंटवारा होता जा रहा।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में लैंड होल्डिंग साइज दो दशमलव दो आठ हेक्टेयर था, जो आज घटकर एक दशमलव जीरो आठ हेक्टेयर रह गया।
हम्म। जी।
जो पानी है, जो खेती के लिए लगभग अस्सी प्रतिशत से अधिक पानी प्रयोग होता है, उसका प्रयोग खेती के अलावा दूसरे सेक्टरों में भी अधिक बढ़ गया है, जिससे कृषि के लिए आने वाले समय में पानी की कमी होती जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अलावा हमारी जमीन जो है उसकी जो पोषक तत्वों की जो मात्रा है, आज अगर हम देखें तो लगभग पैंतालीस से पचास प्रतिशत भूमि ऐसी है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस इन तत्वों की कमी है।
हाँ। जी।
लगभग चालीस प्रतिशत जमीन में सल्फर की कमी हो गई है और इसके साथ साथ लगभग जमीन ऐसी बत्तीस से पैंतीस प्रतिशत जिसमें जिंक और बोरोन की कमी हो गई।
हम्म।
तो इन सभी का परिणाम यह हो रहा है कि हमारी जो फसलों के लिए एक उचित वातावरण चाहिए था, उनकी अच्छी बढ़वार के लिए, अच्छी पैदावार के लिए, उसमें कमी होती जा रही है, जिसका हमारी फसलों की वृद्धि पर विपरीत असर पड़ रहा है।
जी।
इसके अलावा क्लाइमेट चेंज, जो जलवायु परिवर्तन है, जो आज की मुख्य समस्या है, क्योंकि अभी अगर हम देखते हैं तो लगभग दशमलव छह से दशमलव सात डिग्री टेम्परेचर जो बढ़ गया है और उसका परिणाम यह हो रहा है कि हमारी वर्षा की जो नियमितता है उसमें फर्क पड़ गया है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
जो पानी का जो फसलों के लिए जो नमी रहती है जमीन में, उसका अधिक उत्स्वेदन से उसका नुकसान हो रहा है और फसलों के लिए जो उचित मात्रा में पानी जितने दिन तक जमीन में रहना चाहिए था वो उड़ ज्यादा रहा है, उसका नुकसान हो रहा है।
हम्म।
इसके अलावा जलवायु परिवर्तन के कारण कई प्रकार के पेस्ट, कई प्रकार की बीमारियां वो भी बढ़ती जा रही हैं। तो आने वाले समय में अगर यही स्थिति रही तो ऐसा अनुमान है कि सन उन्नीस सौ पचास तक हमारे सिंचित क्षेत्र में लगभग पंद्रह से बीस प्रतिशत और असिंचित क्षेत्र में बीस से तीस प्रतिशत तक उत्पादन कम हो सकता है।
जी। हम्म। जी।
तो इन सब समस्याओं से निजात पाने के लिए अभी से जरूरी है कि हमें टिकाऊपन से संबंधित जितनी भी उन्नत तकनीकियां हैं उनको प्रयोग करना जरूरी होगा।
हम्म।
और अगर हम प्रयोग नहीं करेंगे तो हमें भविष्य में जो हमारी खाद्यान्न की मांग है उसको पूरा करना मुश्किल होगा।
जैसे कि आपने बताया कि समय रहते ही हमें पर्याप्त कदम उठाने होंगे ताकि हम उन चुनौतियों का सामना कर सकें। बात बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे हो रही है और मुझे लगता है कि हमारे जो सुनने वाले हैं उनकी भी बहुत सारी जिज्ञासाएं होंगी, प्रश्न होंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो अगर इस विषय पर उनका कोई प्रश्न है, अगर वो कुछ पूछना चाहते हैं तो सीधा हमें फ़ोन करके पूछ सकते हैं। हमारा जो फ़ोन नंबर है वो है तेईस बयालीस दस इक्यासी और जो दिल्ली से बाहर के लोग हैं उन जो एसटीडी कोड है वो है शून्य एक एक।
हम्म।
तो कोई भी अगर इस विषय से, क्योंकि बहुत ही गंभीर विषय है और उनकी बहुत सारे उनके मन में सवाल हो सकते हैं, प्रश्न हो सकते हैं, वो हमसे पूछ सकते हैं।
सवाल है, बिल्कुल। बिल्कुल। और जहाँ पे आप डॉक्टर साहब बात करें उन्नत तकनीकों की, तो उन्नत तकनीकों को हम किस तरीके से, हमने बताया कि हमें उनको अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन उन्हें किस तरह से बढ़ाया जा सकता है?
जी। जी। देखिए, उन्नत तकनीक का अभी जो सबसे बड़ी समस्या है, हमारे यहाँ संसाधन का जो डिग्रेडेशन हो रहा है, जो संसाधनों का जो विघटन हो रहा है, उसको बनाए रखना बहुत जरूरी है।
जी जी।
और इन संसाधनों में भूमि, पानी और ये महत्वपूर्ण संसाधन है।
हम्म,
इनके लिए अगर किसान भाई उन्नत, जैसे कंजर्वेशन एग्रीकल्चर, संरक्षित खेती, संरक्षित खेती एक ऐसी खेती है जिसमें हम तीन उसके सिद्धांत होते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
जो हमने फसल काटी उसका जो रेजिडू होता है, यानी कि उसका जो भूसा होता है, उसका लगभग एक तिहाई खेत में प्रयोग करते हैं, जिससे कि भूमि की उर्वरा शक्ति बनी रहे, उसमें ऑर्गेनिक मैटर की मात्रा बनी रहे।
हम्म। इस बीच हमारे साथ एक कॉलर जुड़ गए हैं।
हेलो, नमस्कार सर, नाम बताइए और अपना सवाल रखिएगा।
नमस्कार। जी, मेरा नाम बलराज चपराना है और मेरा सवाल है, जैसे मैं अभी आपका प्रोग्राम सुन रहा हूँ, जो चर्चा चल रही है उस पर, कि जैसे सर ने बताया कि 2050 तक हमारे सामने एक विकराल समस्या बन सकती है अगर हमने अभी से इसमें ध्यान नहीं दिया।
हम्म हम्म हम्म।
और हमें जो है जो मॉडर्नाइजेशन हो रहा है जिसमें एच वाई वी सीड्स हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं, तो इस तरह की चीजों से आगे फिर हमारी हेल्थ को भी तो नुकसान होगा। मैं ये जानना चाहता हूँ के लिए सरकार क्या कदम उठा रही है?
सरकार ने बहुत ऐसे प्रोग्राम चला रखे हैं, जैसे परंपरागत कृषि योजना जो सस्टेनेबिलिटी के लिए, उसमें ऑर्गेनिक फार्मिंग, नेचुरल फार्मिंग, तो ये ऐसे प्रोग्राम हैं, इसमें केवल हमारे स्वास्थ्य पर ही असर नहीं पड़ेगा, लेकिन जमीन के स्वास्थ्य भी, क्योंकि अब वन हेल्थ, एक हेल्थ, चाहे उसमें पौधे, जमीन हो, पशु हो या हम लोग हों, जितने भी मानव प्राणी हैं, सबकी हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी। जी जी। हम्म, जी।
और इनकी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए जो हमारी परंपरागत तरीके से कुछ तकनीकें हैं, उनको उन्नत तकनीकों के साथ मिश्रण करके ऑर्गेनिक फार्मिंग, नेचुरल फार्मिंग, ये सब ऐसी तकनीकी हैं जिनका प्रोडक्शन अच्छा होगा, उनकी गुणवत्ता बढ़ेगी और हमारे स्वास्थ्य में भी सुधार होगा।
हम्म। और मुझे लगता है डॉक्टर साहब इसीलिए international year of the millets बनाया गया ताकि सब लोग मोटे अनाज के महत्व को समझे स्वास्थ्य की दृष्टि से, है
जी
बिल्कुल।
ना?
जी।
और जब डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि परंपरागत खेती की तरफ हम सबको एक बार चलना चाहिए वापस, तो क्यों न ले लें एक अंतराल।
अरे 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 क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना, मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है। और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी, शुद्धता झलकती थी। हाँ, माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी। अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं, आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं, खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं।
सच है?
रे बेटे, एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं। हाँ।
ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
और देखिए सीमा, हम बहुत सारी बातें कर रहे हैं डॉक्टर साहब से और ये बातों का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन जो सरकार योजनाएं चलाती हैं, किस तरह से लोगों को लाभ पहुंच रहा है, किस तरह से उनकी जिंदगी, उनका जीवन में परिवर्तन आ रहा है, बेहतर परिवर्तन आ रहा है, तो उन लाभार्थियों से भी हम बात करते हैं। हमारा एक सेगमेंट है मेरी कहानी मेरी जुबानी, तो आइए ऐसी एक कहानी सुनते हैं एक लाभार्थी की जुबानी।
मेरी कहानी मेरी जुबानी, मेरी कहानी मेरी जुबानी।
मेरी कहानी मेरी जबानी कार्यक्रम में आपका तहे दिल से स्वागत है।
श्रोताओं, भारत ने संकल्प किया है कि 2025 तक टीबी मुक्त भारत बनाएंगे। इस क्षय रोग को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षय मित्रों ने मोर्चा संभाल लिया है। हजारों लोगों ने खुद आगे आकर टीबी मरीजों को गोद लिया है। ये जन भागीदारी ही इस अभियान की सबसे बड़ी ताकत है। इसी भागीदारी की वजह से आज देश में 10 लाख से ज्यादा टीबी मरीजों को गोद लिया जा चुका है।
मेरा नाम नीरा है। मुझे गवर्नमेंट का सारा इलाज फ्री मिला और मेरे आसपास कुछ गिने चुने लोग थे जो मेरी हिम्मत को बढ़ाते थे और चिकित्सा का सहयोग पूरा मुझे मिला। अब मैं पूरी तरह ठीक हो चुकी हूँ और मैं एनजीओ में काम करती हूँ। मैं टीबी चैंपियन में नेटवर्क बोर्ड मेंबर हूँ।
मेरा नाम अर्शी है। मैं गर्व के साथ सिक्योरिटी गार्ड का काम करती हूँ। मेरे कॉलेज के लास्ट ईयर में स्कूल के बच्चों को पढ़ाते वक्त एक दिन मैं घर से वापस आई तो मुझे बहुत ज्यादा चक्कर आने लगे। मुझे यकीन ही नहीं था कि मुझे टीबी की प्रॉब्लम हो भी सकती, लेकिन जब टेस्ट आया तो उसमें मुझे टीबी पॉजिटिव था। जब मेरी टीबी की दवाई शुरू हुई तो मुझे रात को छुप छुप कर खाली पैकेट्स बाहर फेंक कर आने पड़ते थे ताकि कोई भी आस पड़ोस का लोग मुझे ना देख पाए। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि देश के सारे कॉलेज के बच्चों को जो हमारे देश के फ्यूचर हैं, उन्हें टीबी के बारे में जानकारी दी जाए ताकि वे अपने और अपने आप नजदीक लोगों को बचा सकें, टीबी मुक्त भारत के सपने को पूरा कर सकें। मुझे गर्व है कि आज इस मुद्दे पर बात कर रहे हैं जिससे मेरी जैसी यंग गर्ल्स का हौसला बढ़े। इस बीमारी से जुड़े भेदभाव और गलतफहमियों को दूर करने से मुझे यकीन है कि टीबी हारेगा और देश जीतेगा।
क्या है निक्षय मित्र? जानकारी दे रहे हैं शरद यादव।
सबका साथ सबका विकास के अपने आदर्श वाक्य के लिए प्रतिबद्ध सरकार ने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान के माध्यम से लोगों की भागीदारी भी शामिल की है, जिसमें निक्षय मित्र के रूप में समुदाय को टीबी रोगियों को गोद लेने और उन्हें पोषण संबंधी सहायता, पोषक तत्वों की खुराक, अतिरिक्त जांच और व्यावसायिक सहयोग के साथ सहायता करने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। निक्षय मित्र कार्यक्रम भारतीय लोगों की ताकत और संवेदना के लिए एक शक्तिशाली प्रमाण के रूप में कार्य करता है। निक्षय मित्र अभियान के तहत टीबी मरीजों को दी गई आर्थिक मदद एक हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गई है। सरकार निक्षय पोषण योजना के तहत इलाज पूरा होने तक निक्षय में पंजीकृत सभी टीबी रोगियों को हर महीने मुफ्त पोषण सहायता भी प्रदान करती है। सरकार ने 2018 में टीबी रोगियों के लिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर सुविधा शुरू की, जिसके परिणाम स्वरूप उनके बैंक खातों में लगभग 2000 करोड़ रुपए की राशि सीधे अंतरित की गई, जिससे टीबी का इलाज करा रहे लगभग 75 लाख रोगियों को लाभ हुआ।
2020 में मुझे पता चला कि मुझे टीबी है। एक टीबी रोगी को बहुत संघर्ष करना पड़ता है। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि मेरे साथ किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं हुआ।
मैं आशा कार्यकर्ता भी हूँ और एक टीबी चैंपियन भी हूँ। मैं अपने फील्ड में जाकर टीबी के बारे में लोगों को बताती हूँ, क्योंकि मैं एक महिला हूँ, मैं समझ सकती हूँ कि ये एक संक्रामक बीमारी है। महिलाएं इस इस विषय में बहुत झिझक उनको आती है बताने में। सरकार द्वारा हमें सामग्री दी जाती है, जैसे पंपलेट है और पोस्टर है, बैनर है आदि बहुत सी चीजें मिलकर उनको दिखाते हैं। मुफ्त इलाज के लिए बताती हूँ, जांचें भी सब फ्री होती हैं। ये सब अपने क्षेत्र में मैं जाके लोगों को बताती हूँ।
तो अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम में मेरी कहानी मेरी जुबानी, और आज कार्यक्रम किसान की बात आप सुन रहे हैं हमारे साथ। और अगर आज के विषय से संबंधित कोई भी सवाल हो तो जरूर पूछिएगा तेईस बयालीस दस इक्यासी पे। फसलों से अधिक उत्पादन हेतु वैज्ञानिक तकनीकियां आज विषय है हमारा, और डॉक्टर राज सिंह हमारे बीच मौजूद हैं आज विशेषज्ञ। और डॉक्टर साहब, अब हम बात करते हैं अपने विषय से तरफ आते हैं, और हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से उत्पादन को बढ़ाया जाए।
जी। जी।
और बहुत सारे एरियाज ऐसी होती हैं जहाँ पर बारिश कम होती है, है ना।
जी जी।
बारिश जहाँ अच्छी हो रही है वहाँ तो उत्पादन सही सही हो रहा है, लेकिन जहाँ पर बारिश कम होती है ऐसे एरियाज में हम किस तरह से बढ़ा सकते हैं?
जी। हाँ, ये आपने सही कहा। हमारे देश में हालांकि सिंचित क्षेत्र में काफी बढ़ोतरी हुई है, लेकिन अभी भी लगभग 50 प्रतिशत क्षेत्र असिंचित है, यानी कि ये क्षेत्र वर्षा पर आधारित है। जो पानी हमें वर्षा के रूप में मिलता है उसी से खेती की जाती है।
हम्म हम्म
अब इन क्षेत्रों की औसत उपज सिंचित क्षेत्रों की औसत उपज के मुकाबले काफी कम है।
हम्म
और सवाल यह है कि इनकी औसत उपज कैसे बढ़ाएं, क्योंकि इन क्षेत्रों में पानी सबसे महत्वपूर्ण है।
जी। हम्म
पानी की कमी के कारण ही फसलें कभी-कभी जो किसान बीज बोता है उसको वो बीज भी नहीं मिल पाता।
हम्म
तो आवश्यकता है कि किसान भाइयों को चाहिए जो भी पानी वर्षा के रूप में मिले उसको या तो आप खेत में ही काफी वैज्ञानिक तकनीकी है, जैसे खेत की धोराबंदी करें, बंडिंग करें, उसमें रिज एंड फॉरो सिस्टम करें, उसमें मल्चिंग बिछावन का प्रयोग करके जो नमी मिल रही है, जो बारिश मिल रही है, उसको खेत में ही सिंचित करके अधिक से अधिक फसल उत्पादन ले सकते हैं।
हम्म
इसके अलावा जो एक्स्ट्रा कभी-कभी जो पानी एक ही साथ बारिश ज्यादा हो जाती है वो पानी नुकसान ज्यादा करता है, क्योंकि उसके साथ मिट्टी बह के जाती है और मिट्टी भी जो उपजाऊ मिट्टी होती है उसका काफी नुकसान होता है।
जी।
तो इस नुकसान से बचने के लिए किसान भाइयों को चाहिए कि हम अपने फार्म पर एक वाटर हार्वेस्टिंग पॉन्ड बनाएं।
हम्म हम्म हम्म
और अभी जो हाल ही में देश के जो पिछहत्तर वर्ष के उपलक्ष्य में भी सरकार ने भी काफी अमृत सरोवर बनवाए हैं।
जी, अच्छा।
तो इसी में मैं किसान भाइयों को भी कहना चाहूंगा कि खास तौर से वर्षा आधारित क्षेत्रों में अपने खेत पर जल संग्रहण करने के लिए जो अतिरिक्त जल हो जाता है, एक वाटर हार्वेस्टिंग पॉन्ड बनाएं और उस तालाब में जो पानी संचित हो उसको उन्नत तकनीकों जिसमें ड्रिप इरिगेशन और जो स्प्रिंकलर इरिगेशन है, काफी राज्य सरकारें इसमें मदद भी दे रही हैं।
हम्म। हम्म।
कुछ आर के वी वाई या कुछ सरकार के भी ऐसे प्रोग्राम हैं जिसे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इसमें इन विधियों को बढ़ावा भी मिल रहा है।
जी। हम्म।
तो किसान भाई अगर जो फसल की ऐसी अवस्था आती है जब उस हमको ये लगता है कि ये फसल बिल्कुल मरने की हालत में है, अगर उसमें एक सिंचाई दे दें तो असिंचित क्षेत्रों में भी फसल की अच्छी पैदावार ली जा सकती है।
हम्म।
और किसान भाई मैं ये कहना चाहूंगा कि बिछावन का तो जरूर प्रयोग करें, क्योंकि जो भी रेजिडू होता है, जो भी चाहे आपकी कोई भी फसल हो, उसका लगभग एक तिहाई रेजिडू अगर आप खेत में दो फसलों की दो पंक्तियों के बीच में बिछावन के रूप में प्रयोग करेंगे तो उससे नमी संचित होगी।
जी। हम्म।
इसके अलावा खेत में खरपतवारों की संख्या कम होगी और खेत की जो भूमि की जो उर्वरा शक्ति है उसमें ऑर्गेनिक मैटर उसकी मात्रा बढ़ेगी और अन्य पोषक तत्वों की भी मात्रा बढ़ेगी तथा उसमें जो लाभप्रद जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो सूक्ष्म जीव हैं, उनकी भी संख्या बढ़ेगी।
हम्म।
इसलिए मिट्टी की संरचना में भी सुधार होगा और इसके साथ साथ किसान अब अपनी फसलों से अधिक उत्पादन भी ले सकेंगे।
तो डॉक्टर साहब, आपने जैसे बड़े विस्तार से ये बताया सिंचाई तकनीक किस तरह से हम कर रहे हैं, किस तरह से तकनीक का उपयोग करना चाहिए, तो और ऐसी ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है, कौन सी तकनीक है जो एक किसान भाई बहन को अपनानी चाहिए ताकि वो आने वाली चुनौतियों का सामना कर पाए और उनको अडॉप्ट करना चाहिए?
जी। जी, हमारे देश में लगभग पैंसठ मिलियन टन उर्वरक का प्रयोग होता है और लगभग साठ हजार, साठ से बासठ हजार टन जो पेस्टिसाइड्स हैं उनका प्रयोग हो रहा है।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन इतने प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
क्यों नहीं है? अगर किसान भाई सही उर्वरक या सही पेस्टिसाइड सही मात्रा में, सही विधि द्वारा और सही समय पर, ये चार चीज हैं, फोर आर हैं, सही चीज,
हम्म। हम्म। जी। राइट टाइम जी।
जी।
राइट मटेरियल मतलब जो सही उर्वरक है या सही पेस्टिसाइड, उसकी सही मात्रा, सही समय और सही विधि, इनका प्रयोग करके करें तो इसमें काफी कम की मात्रा में भी उतना ही लाभ मिल सकता है।
जी। विधि, जी। हम्म।
हमारे संस्थान में, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में अभी काफी कार्य हो रहे हैं जिसमें प्रिसीजन फार्मिंग यानी कि कम से कम लागत से अधिक से अधिक लाभ कैसे प्राप्त करें, इसमें सेंसर बेस्ड जो प्रोग्राम्स हैं, जो इसमें ड्रोन का भी प्रयोग किया जा रहा है और इन तकनीकों के प्रयोग से लगभग साठ से पैंसठ प्रतिशत तक जो हमारी इनपुट्स हैं उनमें कमी की जा सकती है और उनसे भी उतना ही लाभ होगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आपने देखा होगा किसान भाई जो यूरिया छिड़कते हैं खेत में ऐसे ही बखेर देते हैं, वो वहां भी गिरता है जहां उसकी जरूरत होती है और वहां भी गिरता है जहां जरूरत नहीं होती, तो वो वेस्ट ही जा रहा है, जहां उसकी जरूरत नहीं होती वहां भी खेत में गिर रहा।
जी। जी जी। जहाँ उसकी ज़रूरत है, बिल्कुल सही।
यदि हम सही तकनीक अपनाकर उसको वहीं डालें जहां उसकी जरूरत है तो ये मात्रा काफी हद तक कम की जा सकती है और किसान भाइयों की भी लागत में कमी आएगी। लागत में कमी आएगी तो निश्चित रूप से उनके लाभ में बढ़ोतरी होगी।
जी।
तो प्रिसीजन फार्मिंग, इसमें उन्नत मशीनीकरण, उन्नत तकनीकी, बुआई की उन्नत तकनीकी, पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर का उन्नत प्रयोग करके किसान भाई अच्छी उपज के साथ साथ अधिक लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम, समन्वित कृषि प्रणाली, एक ऐसी प्रणाली है जिसमें किसान अपने घर की सभी आवश्यकताओं को पूरी करने के साथ साथ, क्योंकि अभी केवल आवश्यकता हमको अनाज खाकर पेट भरने की नहीं है, हमको पोषक तत्वों से भरपूर भोजन भी चाहिए, क्योंकि आजकल पोषक तत्वों का बहुत महत्व है और किसान सभी चीज बाजार से नहीं खरीद सकता।
जी। हम्म हम्म जी। हम्म हम्म
यदि अपनी खेत में ही एक समन्वित कृषि प्रणाली अपनाकर जिसमें वो पशु भी रखे, फसल भी उगाए, सब्जी भी उगाए, फलदार पौधे भी उगाए और उसके साथ साथ मछली और वो भी उगा के कम क्षेत्र में पूरे साल आमदन भी, भी प्राप्त कर सकता है और अपने परिवार के लिए पोषण से भरपूर भोजन भी प्राप्त कर सकता
और तो डॉक्टर साहब, आपने बात की सही तकनीक, सही समय, जो आपने चार फोर are बताए, जो क्या क्या सही है, लेकिन ये सही एक तो हमारा ये कार्यक्रम है उसके माध्यम से हमारे किसान भाई बहनों को पता लग रहा है, और क्या क्या माध्यम है कि वो जो सही चीजें हैं, सही तकनीक है, कैसे प्रयोग करना है, वो हमारे किसान को कैसे पता लगेगा, उसका वो प्रशिक्षण कैसे लेगा ताकि वो
है। जी। जी।
प्रशिक्षण की।
उसका उपयोग कर सके।
जी देखिए, सबसे अच्छी चीज तो यह है कि हमारे देश में हर जिले में कम से कम एक और कुछ जिलों में तो दो भी कृषि विज्ञान केंद्र हैं जो किसानों के सहायता के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं।
जी जी। हम्म
तो किसान भाइयों को मैं ये सुझाव देना चाहूँगा कि उनके पास जो भी कृषि विज्ञान केंद्र हैं वहाँ जाएं और वहाँ उन्नत तकनीकों के बारे में उनसे मालूम कर सकते हैं।
जी। हम्म
वो किसान भाइयों के खेतों पे काफी जगह डिमॉन्स्ट्रेशन भी लगाते हैं, प्रदर्शन भी लगाते हैं।
जी।
इसके अलावा देश में लगभग पिछहत्तर कृषि विश्वविद्यालय हैं, लगभग 115 भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के रिसर्च अनुसंधान हैं जो इसी पे कार्य कर रहे हैं और इसके अतिरिक्त सभी राज्य सरकारों के कृषि विभाग भी हैं और फिर जो प्रसारण के जैसे ऑल इंडिया रेडियो है, दूरदर्शन है, न्यूज़पेपर है, तो काफी ऐसे साधन हैं जिनसे किसान भाई अपने ज्ञान में वृद्धि कर सकते हैं और उस ज्ञान को प्रयोग करके अपनी फसल से अधिक उत्पादन ले सकते हैं।
हम्म हम्म जी। ऐसे माध्यम जी।
जी हाँ, और कार्यक्रम कैसा लग रहा है हमारे श्रोताओं को ज़रूर आप हमें बताइएगा K K B on gold at Gmail dot com पर। और हमें बहुत इंतज़ार रहता है आपकी सुझावों का, आपकी प्रतिक्रियाओं का। और डॉक्टर साहब, वक्त तो बहुत ही कम रह गया है, तो चलते चलते हमारे किसान भाइयों को अगर आज विषय से संबंधित कोई सलाह आप देना चाहें तो।
जी, मैं किसान भाइयों को यही कहना चाहूँगा कि अभी जो हमारी कुछ फसलें हैं उनको थोड़ा सा बदलने की भी आवश्यकता है, फसल विविधीकरण, क्योंकि जिस फसल की बाजार में मांग है, जिसकी अच्छा लाभ मिलता हो, एक तो फसल विविधीकरण अपनाएं, दूसरा फसल चक्र जो है उन्नत फसल चक्र अपनाएं, क्रॉपिंग इंटेंसिफिकेशन, और उन्नत कृषि तकनीकें चाहे जहां से भी मिले, आप अपने ज्ञान में वृद्धि करके अपने नज़दीक में जो भी अनुसंधान संस्थान है या कृषि विज्ञान केंद्र है उनसे संपर्क करके ज्ञान में जो भी आपकी बढ़ोतरी हो उसको खेत में अपनाएं, और जिससे कि किसान भाई अधिक उत्पादन के साथ साथ अधिक लाभ भी प्राप्त कर सकें।
जी। हम्म जी। तो डॉक्टर राज सिंह प्रधान, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी और हमें विश्वास है कि सभी सुनने वाले इसका जरूर लाभ उठाएंगे। तो आपका आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका बहुत धन्यवाद।
और इसी के साथ हम लेते हैं इजाज़त किसान की बात कार्यक्रम से। मैं सीमा सती, नमस्कार, बहुत बहुत नमस्कार आप सभी को आज के कार्यक्रम से जुड़ने के लिए।
मैं रजनीश।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।